दोस्ता अगर आप Redmi Note 9 Pro या Poco M2 Pro की उजर्स हैं तो दोस्तों आपके लिए good news है दोस्तों फाइनली MIUI 13 का second update रोल आउट कर दिया गया है Poco M2 Pro और Redmi Note 9 Pro के अंदर अगर आपके पाद Redmi Note 9 Pro device है या Poco M2 Pro device है आप चेक कर लिजिए आपको यह update मिला है या नहीं मिला है 13.0.2.0 का जो कि MIUI 13 का दूसरा अपडेट है यहां पर रोल आउट कर दिया गया है तो इसके अंदर कहके जिए चिंजिस मिल जाती है तो इस बोड़े में सारी डीटेल आपको देखने को मिल जाएगी तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लीजिए माँ पर आपको अपडेट की स्क्रीन सट वगएरा मिलते रहेंगे तो डिस्क्रिप्सन में लेंक है टेलिग्राम चैनल को जरूर जोईन कर लीजिए तो यहां पर दोस्तों बात कर रहा है आप अपडेट के बारे में तो अगर आप Redmi Note 10 प्रो य और परफॉर्मेंस रेडिट काफी प्रोब्लम आ रही थी तो उसे यहां पर फिक्स कर दिये गया है अपडेट के अंदर ठीक है अब दोस्तों आप बोलेंगे कि हमारे फोन के अंदर अपडेट नहीं आया है तो इस तो कोई प्रोब्लम में की बात नहीं आपको आने वाले एक अपके के अंदर अपडेट देखने को मिल जाएगा चाहे आप Poco M2 Pro ये उस कर रहे है चाहे आप Redmi Note 9 Pro ये उस कर रहे है तो दोनहीं डिवाइस के अंदर आपको फाइनली अपडेट मिल चुका है ठीक है ना सेम अपडेट आया है दोनों डिवाइस के अंदर 13.0.2.0 का Poco M2 Pro और Redmi Note 9 Pro के अंदर अगर अपडेट आपके फोन के दर आया था आने के बाद अपडेट गाया बहुत चुका है तो कोई पुरावलों की बात नहीं तो भी आपको वेट करना होगा अपडेट मिल जाएगा और आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आपको आप जुरूर कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को भी जॉइन कर लीजिए चांक यू